नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का home cleaning solution चैनल पर स्वागत है। मैं हूं अमित और आज हम करने वाले हैं unboxing black and decker machine का। दोस्तों अक्सर drill machine का यूज़ इलेक्ट्रिशियन करते हैं दीवारों में होल करने के लिए, बट दोस्तों आज मैं इसके और भी यूजेस जो हैं वो मैं बताऊंगा। ज़्यादातर आजकल क्लीनिंग इंडस्ट्रीज़ में इसका काफ़ी सारा इस्तेमाल हो रहा है, जैसे कि सोफ़ा क्लीनिंग में या फिर water tank cleaning में। तो मैं आज उसको भी करके आपको दिखाऊँगा कैसे इसको यूज़ करना है। ठीक है दोस्तों, तो पहले चलते हैं इसको अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं इसके साथ क्या क्या मिलता है। इससे पहले भी मेरे पास एक black and decker का मशीन पड़ा हुआ है, वो काफ़ी अच्छा चल रहा है, इस वजह से मैंने दूसरा ऑर्डर किया है। तो मैं उसको पिछले 2 साल से यूज़ कर रहा हूँ, अभी तक कोई इशू नहीं आया है, बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी है। तो चलिए पहले इसको अनबॉक्स करके देखते हैं इसके अंदर क्या क्या आपको मिलता है। तो चलिए दोस्तों जल्दी से आप अनबॉक्स करते हैं इसको। ये मैंने अमेज़ॉन से परचेज़ किया है और आज देखते हैं इसके साथ क्या क्या आपको मिलता है। दोस्तों मार्केट में मैंने इसके प्राइस पता किया तो ये लगभग 2400 का 2500 का मिल रहा था, तो और अमेज़ॉन पे ऑफ़र आया था तो मुझे ये 1950 रुपये का पड़ा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों 4250 रुपये इसकी मैक्सिमम रिटेल प्राइस है। ठीक है दोस्तों, तो और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका वाट लिखा हुआ है 550 वाट का है, 2800 RPM पे चलता है दोस्तों। हैमर एक्शन भी है और ये 13 mm का बिट इसमें इस्तेमाल हो सकता है। तो चलिए बॉक्स को जल्दी से अब ओपन करते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या क्या आपको मिल जाता है दोस्तों। तो इसका ये देख सकते हैं आप, इसके साथ आपको एक हैंडल मिल जाता है। ठीक है, तो इसको यूज़ करना थोड़ा सा इजी हो जाता है। ठीक है, उसके साथ आपको एक स्केल मिलती है, इसका भी बाद में यूजेस दिखाऊंगा। अब ये रहा दोस्तों मेन पार्ट, ये है black and decker का ड्रिल। आप देख सकते हैं यहाँ पर मेड इन PRC 550 वाट का, काफ़ी अच्छा बिल्ड क्वालिटी है दोस्तों, बहुत ही हैवी ड्यूटी लग रहा है मुझे। और यहाँ पे दोस्तों इसका मिल जाता है आपको की मिल जाती है चाबी, जिससे आप इसको टाइट करेंगे। ठीक है, अभी मैं दिखाता हूँ इसको कैसे अटैच करना है। चेंजेस हुए हैं 2021 में, तो इसमें देखते हैं। एक तो आपका देख सकते हैं आप दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है रोटेशन के लिए, ठीक है, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज के लिए। ठीक है, और इसका जो वायर का लेंथ है वो लगभग 1.5 मीटर के करीब है। और इसका जो चक साइज़ आगे का दिया हुआ है वो 13 mm का है। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ड्रिल का है, ये हैमर ड्रिल के लिए दिया हुआ है ऑप्शन। ठीक है, यहाँ पे कर देंगे तो, और इधर ये लॉक का ऑप्शन मिल जाता है आपको दोस्तों। ठीक है, ये ऐसे करके पुश कर देंगे तो ये लॉक हो जाएगा आपका, ये कॉन्टिन्यूस चलेगा फिर। ठीक है, तो ये सारे फीचर्स हैं। तो इसको अब एक बार यूज़ करके मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है दोस्तों, और एक जो मैं पुराना वाला भी यूज़ कर रहा हूँ उसको भी मैं दिखाता हूँ क्या क्या थोड़ा सा डिफरेंस आया है इसमें।
फ्रेंड्स, इसमें ये जो हैंडल दिया हुआ है इसको मैं आपको एक बार फिट करके दिखा देता हूँ कैसे इसको लगाना है, फिर आप आसानी से इसको लगा सकते हैं। यहाँ पे ये जो हैंडल दिया हुआ है यहाँ से इसको लूज़ करेंगे, ये देखिए ये पूरी तरह से लूज़ हो गया। ठीक है दोस्तों, ऐसे आपको यहाँ पर आगे की तरफ फिक्स करके और ऐसे ये हैंडल से टाइट कर लेना है। ठीक है, फिर आपको यूज़ करने में ये काफ़ी आसान रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ दी हुई है। ज़्यादातर ड्रिल में ये ऑप्शन नहीं आता है हैंडल, तो इसमें काफ़ी अच्छा चीज़ दिया हुआ है ये, इससे ग्रिप आपका और इजी टू हैंडल होता है। ठीक है दोस्तों, तो और मैं आप दिखाता हूँ आपको दोनों में डिफरेंस क्या है पहले और अब में। ये मैंने लिया था 2 साल पहले, अभी देख सकते हैं इसकी कंडीशन, लेकिन अभी भी ज़बरदस्त चल रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं आप दोस्तों, ये जो क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज है इसका अलग से यहाँ पर दिया हुआ था बटन, अभी फ़िलहाल दिया हुआ है ये आपका डायरेक्ट यहाँ पर स्विच के पास ही ये ऐसे। ठीक है, और बाकी सारी चीज़ें सेम है, बट इसकी साइज़ थोड़ी सी मुझे बड़ी दिख रही है और थोड़ा सा वेट भी इससे इसका ज़्यादा लग रहा है। ठीक है दोस्तों, तो अब मैं दिखाता हूँ दोस्तों इसमें क्या क्या आप यूज़ कर सकते हैं, कौन कौन से ब्रश। तो फ्रेंड्स, ये है बफ किंग की तरफ से आने वाला drill brush. इसका इस्तेमाल हम करते हैं सोफ़ा क्लीनिंग में दोस्तों। इसका और ये जो रेड कलर का भी आप देख रहे हैं, तो ये दोनों हम इस्तेमाल करते हैं सोफ़ा क्लीनिंग में, आप देख सकते हैं। तो ये सबसे ज़्यादा सॉफ्ट ब्रश होता है, उसके बाद थोड़ा सा ये हार्ड होता है।
तो फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हैं इसको यूज़ करने का तरीका काफ़ी सिंपल है, इजी टू हैंडल है दोस्तों। इससे क्लीनिंग का जो काम है वो बहुत ही जल्दी हो जाता है कम समय में, और मेहनत भी ज़्यादा नहीं लगती है। तो आप चाहे तो इससे कार की इंटीरियर क्लीनिंग भी कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा काम होगा इससे करने में दोस्तों। तो ये ड्रिल आपका केवल दीवार में छेद करने के नहीं बल्कि क्लीनिंग में भी काम आता है दोस्तों।
ये आपका कंक्रीट पे इस्तेमाल होगा या फिर आप water tank cleaning में इसका ब्रश का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो ये ग्रे कलर का आता है, ये भी बफ किंग का ही है।
तो फ्रेंड्स अभी आप जो देख रहे हैं इसमें ग्रे कलर का ब्रश लगा हुआ है। तो इससे आप पीवीसी टैंक हुआ या कंक्रीट का टैंक हुआ उसमें आप आसानी से इसको यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत की चीज़ नहीं है और बहुत ही अच्छा काम होता है इससे दोस्तों। तो ये भी ड्रिल में अटैच हो जाता है।
तो ये आसानी से यहाँ पर अटैच हो जाता है। अभी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ यहाँ पर इसको अटैच करके। ठीक है दोस्तों, ये यहाँ से इसको ओपन कर लेना है दोस्तों, फिर इसको यहाँ पर ऐसे फिक्स कर देना है। ये हो गया दोस्तों, और यहाँ से इसको चाबी से इसको टाइट कर देना है। फिर आप अब इसका इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों water tank cleaning में। इससे पहले मैंने water tank cleaning का एक वीडियो बनाया था, उसमें मैंने दिखाया था इसको यूज़ करके कैसे इसको यूज़ करना है। बहुत ही आसान है,
ठीक है दोस्तों, तो इस तरह ये टाइट हो जाएगा और ये आपका इस्तेमाल हो जाएगा वाटर टैंक क्लीनिंग में। ठीक है फ्रेंड्स, तो ग्रिप भी काफ़ी अच्छी बनी रहती है इससे। और वहीं अगर आप कार पॉलिशर मशीन में ब्रश लगाते हैं तो वो थोड़ा सा उसका वेट लगभग 3 से 4 kg होता है, तो उसको पकड़ के रखना बहुत ही मुश्किल की चीज़ है, आपका हाथ जो है वो दर्द करने लगेगा कुछ टाइम बाद। और ये थोड़ा सा वेट में हल्का होता है, इसलिए हम ड्रिल का इस्तेमाल करते हैं।
तो इस वीडियो को
करते हैं यहीं पर एंड। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा दोस्तों, उसी से हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है और नए नए वीडियो मैं ऐसे ही आपके लिए लाता रहूँगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।